नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, आज हम अपामार्ग पौधे के पत्ते के सहायता से मुंह में होने वाले घाव को कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में पूरा जानकारी देंगे। दोस्तों, कभी ना कभी आप जरूर देखा होगा, जब मुंह में घाव हो जाता है तो मुंह के रंग सफ़ेद कलर का हो जाता है या फिर लाल कलर का हो जाता है, और कुछ भी तीखा चीज़ खाने से जलन होता है। हम कभी तीखा चीज़ खा भी नहीं सकते हैं। तो मुंह के घाव को ठीक करने के लिए क्या करना है, देखो ये अपामार्ग पौधे, अपामार्ग पौधे आसानी से देखने को मिलता है। तो सबसे पहले अपामार्ग पौधे का पत्ते चार पांच ले आना है और सिलबट्टे में पीसकर उसका पेस्ट बनाना है और उस पेस्ट में आधा चम्मच हल्दी का पाउडर मिला के एक साथ अच्छे से मिक्स कर देना है। बाद में मुंह में उस पेस्ट को लगाते हैं तो मुंह में होने वाले घाव से तुरंत का तुरंत आराम मिलता है। तो दोस्तों, जब भी मुंह में घाव हो गया है तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। दोस्तों, आज का ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।